Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा जो आज का टॉपिक है उसका नाम क्या है? सुप्त वज्रासन। ठीक है, तो इसके बारे में डिटेल में जानेंगे, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सुप्त वज्रासन जो है बेटा उसको वो क्या है? Supta Vajrasana means lying backward in Vajrasana. ठीक है, तो इसमें हमें क्या करना है, जो वज्रासन पोजीशन है जो हम पढ़ चुके हैं पोस्चर, उसी को हमें एक्सटेंड करना है। इसलिए ये क्या है, एक्सटेंशन है वज्रासन का। ऐसे ही एक और एक्सटेंशन के बारे में आप पढ़ चुके हो। इसमें आपको क्या करना है, वज्रासन की पोजीशन में बैठकर फिर पीछे की तरफ लेट जाना है। ओके, तो इसको परफॉर्म कैसे करते हैं, पहले वज्रासन की पोजीशन में बैठ गए, ठीक है, फिर आपको क्या, अपने आप को क्या करना है, स्लोली बैकवर्ड यानी कि बेंड करना है। किसकी हेल्प से, नीज की हेल्प से पीछे की तरफ झुक जाना है। ठीक है, और झुकने के बाद किस तरीके से, इस तरीके से लेट जाना है। ओके, अब जब ऐसे लेट जाओगे तो फिर आपको क्या करना है बेटा, जो आपके हैंड्स हैं उनको थाइस तक लेके आना है, या फिर उनसे क्या करना है, जो आर्म्स हैं उनको पीछे की तरफ होल्ड करना है। ठीक है, या तो आप क्या करोगे, एक दूसरे को या तो यहाँ से एल्बो से कर सकते हो होल्ड, या फिर आर्म्स को होल्ड कर सकते हो उन हाथों से। ठीक है, तो इस तरीके से आपको फिर इसमें कुछ देर के लिए लेटना है। फिर रिलीज़ करने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा, अपने हैंड्स को रिमूव करना होगा। फिर, फिर क्या करना है, एल्बो की सहायता से ऊपर की तरफ आना है और वज्रासन में बैठ के फिर अपने आप को रिलीज़ करना है। ठीक है, इस तरीके से इसको परफॉर्म करना है। अब इसको, इसमें किन किन बातों का ध्यान रखना और किन का नहीं बेटा, तो take support of elbows and the arms while bending backward and coming back to the sitting position. तो जब आप मतलब पीछे की तरफ झुकोगे, लेटोगे या फिर ऊपर उठोगे तो इसमें आप अपनी एल्बो की हेल्प ले सकते हो। Keep knees together and shoulder should not ground. तो आपके जो नीज हैं बेटा उनको टुगेदर रखना है। ठीक है, जो ये थे यहाँ पर, इनको टुगेदर रखना है, दोनों को दूर दूर नहीं रखना। और अपने जो घुटने हैं उनको ग्राउंड से टिकाने की मतलब कि कोशिश नहीं करनी है, उससे क्या हो सकता है, दिक्कत हो सकती है। ठीक है, अब बेटा इसमें और क्या है, do not strain the ligaments and muscles to of the thigh by forcing the knees to touch the ground. ठीक है, और इनको टच करने के लिए अपने जो लिगामेंट्स हैं, लिगामेंट्स क्या होते हैं बेटा, जो टिश्यूज़ क्या करते हैं, जो बोन टू बोन यानी कि बोन को बोन से अटैच करने में हेल्प करते हैं। ठीक है, और मसल्स जो होती हैं थाइज की, उनको फोर्स नहीं करना है ग्राउंड पर अपने घुटनों को टिकाने के लिए, टच करने के लिए। ठीक है, do not come back by the strengthening the legs. और क्या करना है, अपने जो बैक है जिसे आप वापस से उसी रिलैक्स पोजीशन में आओगे तो उसमें आपको पहले अपने लेग्स को नहीं स्ट्रेट करना है। ठीक है, अपने हाथ को निकाल के खुद बैठ के तब इनको स्ट्रेट करना है। ओके, अब बेनिफिट्स क्या है बेटा इसके, इट स्ट्रेचेस एब्डोमिनल मसल्स, और ये क्या करती है, स्ट्रेच करती है एब्डोमिनल मसल्स को। It makes the back flexible, reduce the back ache, it is useful for high blood pressure and relief in constipation. तो कॉन्स्टिपेशन के बारे में हम एक और पढ़ चुके हैं बेटा, पवन मुक्तासन। ठीक है, तो ऐसे आपको एक दूसरे से रिलीज मतलब कि रिलेट करना है बातों को। ठीक है, जैसे आप पढ़ते हो कि ऐसा हमने पहले कहाँ पर पढ़ा था, तो इससे जल्दी याद होंगे आपको। ठीक है, तो ये इसके सारे थे बेनिफिट्स। अब बात करते हैं बेटा लिमिटेशन की।
तो लिमिटेशन क्या है? Person with suffering from knee complaint, slip disc, sciatica और pain in the hip should not practice this asana, ठीक है। तो ये स्काइटिका की जिसको प्रॉब्लम है, आप तो याद भी हो गई होगी। तो स्काइटिका होती है बेटा जिसको जोड़ों में दर्द होता है, घुटनों के, ठीक है, बहुत ज़्यादा सीवियर, तो उसको क्या बोलते हैं, स्काइटिका। और स्लिप डिस्क की प्रॉब्लम हो गई, ठीक है, या फिर हिप्स में दर्द है या कुछ भी है, तो उनको ये परफॉर्म नहीं करना है, ठीक है। कौन सा? सुप्त वज्रासन। तो बेटा ये तो सुप्त वज्रासन के बारे में सारी डिटेल थी, उम्मीद करती हूँ समझ आई होगी। तो इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.